आप सभी को याद होगा जब हम लोग मैप्स ऌरा यह मैप्स पूरा कवर कर रहे थे मिंद थे माड़के है एतने देश को याद कर पाना मुष्किल है इतना देशों के वारे में याद रख़़ाना मुष्किल है तो मैंने उस वक। Telly बहु कि हर देश को याद कर पाना उसके बारे में जो माधपूर्ण पॉइंट है उने याद कर पाना मुस्किल है, सबके लिए मुस्किल है, आपके लिए नहीं सबके लिए मुस्किल है, तो मैंने एक सब्द बोला था कि जो जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हैं, उस साल मे जो देश याद रहा, मतलब जो देश चर्चा में रहे उस समय, तो उनी देशों के बारे में आपको मत, उन पॉइंट भी याद रखना है, उन देशों की मैप्स में आपको इस्तिती भी जान लेनी है, तो अभी आपने देखा है कि लेमनान में किस तरह से भेहन कर विस्पोर हुआ, उसके बाद देखा कि वहाँ, आपने देखा होगा कि भारी पे दर्शन हुआ, इस तरह का, उसके बाद राजनेती के चलते इस तरह पिधान मंतरी हसन देयाब साहब है, उनने पूरी केवनीट के साथ इस्तिवा दे दिया, तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में जो चबर की हुई है, तो आप उसे जाकर देख सकते हैं, मैप के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी गुए है पूरी, और बहुत अच्छे तरह से समझाए गया है मैप्स का सहारा लेकर, अभी लेमनान की अगर हम लोग बात करें, कहां है मैप्स में, सबसे पहले चलते है हम अपनों, देखते हैं अपना यह हमारी प्यारी इवित्वी है, इसमें हम देखेंगे यह हमारा प्यारा भारत है, एसिया में हमारा प्यारा भारत है, भारत के अगर पढ़ोसी दिसों की बात करें, तो यह यहां आपका स्रिलंका देखने को मिलेगा, म्यानमार, अगर के पास देखने को मेरी लगा लेवनान देश इसकी राधधानी की बात करें तो इसकी राधधानी है बेरूत क्या है बेरूत इसी की बात की जा रही है अगर इससे हम लोग इससे किस-किस की सीमा लगती है सिरिया से भी सीमा लगती है जरायल से भी सीमा लगती है लेवन के कारण बन रहे राजनितिक दवाओ के चलते हैं लेवनार के जो प्यधान मंत्री है हसन दियाब इन्होंने पूरी कैबिनेट के साथ इस्तिवा दे दिया आप भी जानते हैं कि आपके देश में भी कैबिनेट मंत्री है उसमें आपके मुख प्यधान मंत्री होते हैं हो सकता है कि कभी दवाव पड़े इस तरह के विरोध प्यदर्शन हो भेहन कर विरोध प्यदर्शन सरकार के खिलाब वह सकता है देज ने तो कभी भी हो सकता है ऐसा कुछ नहीं ठीक है लेबनान की राध्धानी विरोध के बंदरगा में रखे 2750 यानि कि 2750 टन आमोनियम ना पाकी की जाच में सरकारी इंबाहिक में किलापर वाही और सरकार की आयोगता को लेकर सवाल पुठने पर जनता द्वारा आतक्रमक बिरोध प्यदर्शन किये गए जिसमें सरकारी मंतरालयों पर पत्थर वाजी की गई और कई जगों पर पुलिस से जढ़ भी देखने को मि लिए लेवनान के बारे में अगर बात करें तो लेवनान पश्च्चिम एसीया में इस देख देश है जिसे रेपबलिक और लेवनान भी कहते है अगर आप से पूचे लेवनान का दूसरा नाम क्या है तो रेपबलिक और लेवनान के नाम से जानते हैं इसकी राधानी बेर चीज करोड मतलब मुझे लगता है कि इस समय तक ये 2011 की जनगरणा के अनुसार अगर हम बात करें तो एक से कीस करोड जन संग्या है लेकिन अब दोस्ते सोचिए कि हम लोग देन राज आप सोचिए को किसी भी मतलब आप किसी भी छित में हम लोग तरक्की कर रहे हैं या नहीं लेकिन जन संग्या के मामले में हम तुम लोग बरावर तरक्की कर रहे हैं तो हो सकता है कि एक सो तीस करोड के आगे निकल चुकी हो जिसमें आपके इसमें से 68.6 लाख में से 54.3 मुसलिम मिलेंगी और 41.3 इसाई देखने भी मिलेंगे इसकी पूर्वी और उत्तरी सीमा सीरिया से लगती है जबकि इसकी दच्छडी सीमा इजरायल से लगती है ठीक है इन्हें भी याद रखें क्योंकि पूंच ले सकता है कि लेवनान की सीमा किन-किन देशों को छूती है सीरिया और इजरायल इसके पुस्टिम में आप लोग भूमत सागर को भी देखेंगे अमोनियम सलफेट इससे अमोनियम नाइटरेट इससे कुष्टन्स मुझे लगता है बन सकता है अपने सुद रूम में अमोनियम नाइटर इस सूत को भी याद रुखन एक सफेद क्रिश्टलिय रसायन है जो पानी में घुलन सील है यह खनान और निर्माड में प्रयोक्त वाडिजिक विस्पोट को के निर्माड उपयोगर में होने बाला मुख घटक भी है इसका उपयोग किरसी और वकों और अन नाइटरोल जन और समर्द यह खिलिए किया जाता है बारत में विस्पोट अधिनियम 1884 के इंतगत अमोनियम नाइटर नियम 2012 ऐसे किसी भी मिस्रण यह यह जिसमें 45-30 से अधिक अमोनियम नाइटर सामिल है को अमोनियम नाइटर यह खिलिए की रूम में परिवासिक करता है चुकि इसका उत्दोग एक विस्पोट को संबेदनाहारी गैसों और वरकों कोल्ड पैक के उत्पादन के लिए गटक की रूम में किया जाता है इसके दो रूपयों की प्रवत संभावना है इसलिए भारत में अमोनियम नाइटर अत्यदेक बेनिमित थे अमोनियम नाइटर नियम 2012 कि त विकास और अधिनियम 1991 कि तहटे एक उत्दोग लाइसेंस आवज लेए अमोनियम नाइटर नियम दो यार बारे कि तहट भी एक लाइसेंस आवज लेए आप समझ सकते हैं कि कितना महत्पूर है मतलब सोचे कि कितने नियम बनाए गये इसके लिए इसे बेनिमित करना के लि इसका सूत भी आपको याद रखना है, और इसमें जो अधीनियम है, नियम है इन्हें याद रखना है, और एक बात इसमें लेवनान के बारे में आपको याद रखना है, कि इसकी सीमा कितने देशों से रखती है, जनसंख्या भी याद रख लिजी, इसका दूसरा नाम Republic of इतना ही आपसे questions बन सकते हैं, इसकी रात्दानी भी पूँच सकता है, वो अंडे exam में आपका पूँच लेगा कि लेवनान की रात्दानी क्या है, तो आप याद रखी बेरूत, टीका?